नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube channel star rides पर। तो दोस्तों आज आपके सामने खड़ी है महिंद्रा की सबसे छोटी पिकअप, सबसे सस्ती पिकअप और सबसे ज़्यादा फीचर्स वाली पिकअप। तो दोस्तों इसका नाम है Mahindra Maxx City 1.3, जो कि कंपनी ने इसको AC plus heater के साथ में लॉन्च किया है हाल ही में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, जानेंगे 2024 में क्या ऑन रोड कीमत होने वाली है, कितने के आपको फीचर्स मिल जाते हैं, पेलोड, माइलेज, स्पेसिफिकेशन व गाड़ी से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी देने वाले हैं इसी वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे घंटे को प्रेस करें ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और साथ ही कुछ भी आपको सवाल हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और गाइस ये चेक करो गाड़ी का फ्रंट लुक, काफ़ी बेहतर गाड़ी का लुक है जो कि आप देख पा रहे हो। सामने आपको मिल जाते हैं काफ़ी बड़ी विंडशील्ड और इसको क्लीन करने के लिए यहाँ पर आपको मिल जाते हैं काफ़ी बड़े बड़े डबल वाइपर और साथ ही यहाँ पर आपको डबल वॉशर जेट भी मिल जाते हैं। और गाड़ी सर्टिफाइड 3 सीटर पासिंग है और इसकी टॉप स्पीड है 80 किलोमीटर प्रति घंटे की। और यह गाड़ी का काफ़ी बड़ा बोनट, काफ़ी मजबूत और साथ ही बीचों बीच आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाता है पुराना वाला। और साथ ही गाड़ी टॉप मॉडल है तो यहाँ पर आपको क्रोम वर्क भी देखने को मिलता है ग्रिल में। और साथ ही गाड़ी एसी में है तो यहाँ पर आपको एसी के पाइप वगैरह देखने को मिलते हैं गाड़ी के फ्रंट में। और काफी स्टाइलिश यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है जो कि आप देख पा रहे हो। और नीचे आपको मिलता है पार्किंग लैम्प। और इसके साइड में देखें तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं टर्निंग सेफ लाइट, जिसकी सहायता से आप जब भी रात में गाड़ी को घुमाते हो तो ये लाइट ऑटोमेटिक चल जाती है, जिससे सेफ्टी बढ़ती है। और साथ ही नीचे देखें तो यहाँ पर आपको हेलोजन में टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। और साथ ही काफ़ी मजबूत यहाँ पर आपको बम्पर मिलने वाला है और बम्पर के ऊपर आपको रिफ्लेक्टर टेप मिल जाते हैं, फॉग लैम्प लगाने का स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है मजबूत टोइंग हुक, जिसकी सहायता से आप गाड़ी को टो कर सकते हो। और जैसा कि महिंद्रा की ये सबसे छोटी वाली पिकअप है तो यहाँ पर आपको टायर भी थोड़े छोटे मिलने वाले हैं। और टायर साइज की बात करें तो यहाँ पर आपको 195 R15 के टायर मिलने वाले हैं। और साथ ही आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाते हैं। और वहीं बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट के सस्पेंशन की, तो यहाँ पर आपको semi elliptical leaf spring suspension मिलने वाले हैं जो कि आप देख पा रहे हो। पट्टे कमाने का सस्पेंशन है, टोटल 5 पट्टे कमाने आगे हैं और साथ ही शॉक एब्जॉर्बर भी मिल जाते हैं। और गाड़ी के दोनों साइड यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिलने वाले हैं। और साथ ही बोलेरो मैक्स पिकअप की बेजिंग मिलती है क्रोम में, जो काफी शानदार लगती है दिखने में। और दोस्तों गाड़ी छोटी है तो यहाँ पर आपको आउटसाइड मिरर भी छोटे मिलने वाले हैं। और साथ ही नीचे आपको ऐसा कुछ इसके स्टिकर मिल जाते हैं, पहले थोड़े अलग आते थे, अब आपको ऐसे भी मिल जाते हैं और स्टिकर भी चेंज देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर गाड़ी का नाम लिखा हुआ है सिटी 1.3। 1.3 का मतलब है 1300 किलो गाड़ी पासिंग आती है।
और ऐसा कुछ यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं, नीचे से आप डोर लॉक अनलॉक कर सकते हो और नीचे आपका मिलता है मजबूत फुट स्टेप। और दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के डायमेंशन की, तो दोस्तों इसकी ओवरऑल लेंथ है 4800 mm और गाड़ी की चौड़ाई है 1755 mm और गाड़ी की हाइट है 1873 mm। तो दोस्तों गाड़ी की ज़्यादा लंबाई नहीं है, ज़्यादा चौड़ाई नहीं है, तो इसका टर्निंग सर्कल बिल्कुल छोटा है, लगभग 5.5 मीटर में गाड़ी आराम से घूम जाती है। तो आप किसी भी सड़क पर किसी भी गलियों में गाड़ी को चला सकते हो बिना किसी दिक्कत के। और यह है गाड़ी का पीछे का टायर, जो कि जेके कंपनी के टायर लगे हुए हैं, पीछे ड्रम ब्रेक है। और यह है गाड़ी का पीछे का सस्पेंशन पट्टे कमानी का। इस सेगमेंट में पहले छोटी गाड़ी आती थी मैक्सी ट्रक के नाम से, वो सेम ही गाड़ी है पर इसमें आपको साइड कमानी मिलती है, वो पहले चेचिस के ऊपर कमानी लगी हुई आती थी। और ऐसा कुछ है गाड़ी का पीछे का लुक, जो कि आप देख पा रहे हो। गाड़ी टॉप मॉडल है, तो यहाँ पर आपको LED में टेल लैम्प मिल जाते हैं और हेलोजन में टर्न इंडिकेटर व रिवर्स लाइट मिलने वाले हैं। और अभी के टाइम सभी गाड़ियों में आ रहा है रिवर्स पार्किंग सेंसर, तो इसमें भी आपको डबल रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। और साथ ही बीचों बीच यहाँ पर आपकी नंबर प्लेट लग जाएगी, ऊपर लाइट भी लगी हुई है। और यहाँ पर लगा हुआ है इसका स्पेयर व्हील, जो कि आप देख सकते हो बहुत ही सही जगह पर लगा हुआ है और बहुत ही ईजी इसको आप निकाल सकते हो और फिट कर सकते हो। और साथ ही काफ़ी मजबूत यहाँ पर आपको चेचिस मिल जाता है, जो कि आप देख पा रहे हो चेचिस फ्रेम। और गाड़ी में कमानी ऊपर आती है एक्सल के ऊपर, तो यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी बेहतर मिलने वाला है, लगभग 200 mm का, जिसे आप उबड़ खाबड़ रास्तों पर आराम से गाड़ी चला सकते हो। और यहाँ पर आपको ऐसा कुछ इसका डाला मिलने वाला है, सिंपली इसको अनलॉक कर सकते हो, खोल सकते हो। और लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई रहने वाली है 8 फीट 2 इंच और इसकी चौड़ाई रहने वाली है 5 फीट 5 इंच। और गाड़ी का ग्रॉस व्हीकल वेट निकल कर आता है 2825 kg, 2825 kg गाड़ी का पूरा ग्रॉस व्हीकल वेट है। उस पर आप लोड कर सकते हो 1300 किलो, 13 क्विंटल गाड़ी पासिंग आती है। और ऐसा कुछ है गाड़ी का साइड प्रोफाइल। और गाड़ी के ड्राइवर साइड आपको मिल जाता है इसका डीजल टैंक, जो कि यहाँ से आप अनलॉक करके डीजल भरा सकते हो। और फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ पर आपको 45 लीटर का डीजल टैंक मिल जाता है, 45 लीटर का। और जैसे ही गाड़ी टॉप मॉडल है तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं IMAX technology. अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और बात करते हैं बाकी के चीज़ों की। तो दोस्तों ऐसा कुछ है गाड़ी का पूरा डोर पैनल। और दोस्तों मुझे एक चीज़ मिसिंग लगती है, वो है बोतल होल्डर। इस गाड़ी में अगर बोतल होल्डर होता तो काफ़ी बेहतर होता, क्योंकि थ्री व्हीलर गाड़ियों में भी आता है बोतल होल्डर, तो इस गाड़ी में भी देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम होती है बोतल होल्डर के लिए। और दोस्तों ऐसी कुछ यहाँ पर आपको डबल चाबी मिल जाती है महिंद्रा की, जो कि पुरानी वाली है, कुछ भी चेंज नहीं है चाबी में। और साथ ही चाबी के स्विच में आपको लाइट मिलने वाली है, जो कि रात में जलती है। और दोस्तों काफ़ी कंफर्टेबल है, यहाँ पर आपको फैब्रिक सीट मिल जाती है, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा कुशन है। और साथ ही काफ़ी शानदार आपको बैक सपोर्ट मिल जाता है हेड रेस्ट के साथ में। और साथ ही इस सीट को आप आगे पीछे कर सकते हो यहाँ से, और साथ ही यहाँ से ऊपर नीचे कर सकते हो, और यहाँ से आप रिक्लाइन कर सकते हो। तो दोस्तों हर प्रकार से गाड़ी की सीट को आप आगे पीछे कर सकते हो, रिक्लाइन कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो, तो आपको थकान बिल्कुल कम महसूस होगी और लंबी गाड़ी को चला सकते हो। और फुली पावर स्टीयरिंग यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग है। अगर आप बेस मॉडल लेते हो तो वहाँ पर आपको मैनुअल स्टीयरिंग भी मिल जाएगा। और ऐसा कुछ है गाड़ी का पूरा इंटीरियर, जो कि आप देख सकते हो ड्यूल टोन में। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं एसी के कंट्रोल। अभी इसमें ब्लोअर चल रहे हैं, जैसे मैं चाबी को ऑन करूँगा एसी भी ऑन हो जाएगी।
तो अभी एसी ऑन हो गई है। और अगर आपको ठंड लग रही है तो आप हीटर भी चला सकते हो, जिस पर आपको बटन दिया गया है इसको ऑन करके आप हीटर भी चला सकते हो। और साथ ही यहाँ पर आपको डबल स्विच मिलते हैं एसी के लिए और बाहर की हवा के लिए। और नीचे आपको मिलते हैं हैजार्ड लाइट के लिए स्विच। और साथ ही अगर आप म्यूजिक सिस्टम लगाते हो, यहाँ पर आपको कोई भी LED screen वगैरह लगाते हो तो यहाँ पर आपके लग जाएंगे स्विच, क्योंकि स्पेस दिया हुआ है। और यहाँ पर आपको मिलता है 12 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट। और बात करते हैं गाड़ी के ट्रांसमिशन की, तो यहाँ पर आपको 5 गियर मिलते हैं फ्रंट के लिए, एक गियर मिलता है रिवर्स के लिए। और यहाँ पर आपको फुली पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। और ऐसा कुछ यहाँ पर आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है बड़ी से MID screen के साथ में। और यहाँ पर आपको temperature meter, RPM meter fully digital आपको शो होने वाला है। तो दोस्तों बहुत ही ईजी इसको पढ़ सकते हो। और यहाँ पर आपको trip A trip B button के लिए स्विच मिल जाता है। और पास से आपको लाइट के कंट्रोल, इस साइड वाइपर के कंट्रोल सारे देखने को मिल जाते हैं। और ऊपर आपको मिलते हैं सनवाइज़र, डबल सनवाइज़र मिल जाता है। और बीचों बीच आपको IRVM मिल जाता है, ग्रैब हैंडल मिल जाता है। ऐसे कुछ यहाँ पर आपको रूफ मिल जाते हैं, पीछे आपको रूफ लाइट मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको ऐसा कुछ इसका विंडो मिलने वाला है, स्लाइडिंग विंडो, जिसे आप पीछे का लोड भी चेक कर सकते हो और बाहर की हवा भी ले सकते हो। हर प्रकार से गाड़ी काफ़ी बेहतर हो चुकी है। और पहले केवल इसमें 1.3 में AC वाली आती ही थी, जो कि आपके सामने खड़ी है वो AC में है। इसके अलावा कोई भी AC वाली गाड़ी नहीं थी महिंद्रा के पास पिकअप सेगमेंट में, जो कि अब महिंद्रा ने उतार दी है अपनी 1.3 सिटी में और 2.0 में। और ऐसे कुछ यहाँ पर आपको कोई पैसेंजर सीट मिलने वाले हैं, ये भी फैब्रिक सीट है और 3 सीटर पासिंग है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। RTO से, पुलिस से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। यहाँ पर आपको मजबूत ग्रैब हैंडल मिल जाता है, नीचे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है जो कि लॉकेबल है। और दोस्तों अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। तो दोस्तों बोनेट को करते हैं ओपन और काफ़ी हेवी आपको बोनेट मिल जाता है। और ये है गाड़ी का इंजन, जो कि M2DI का 4 सिलेंडर वाला डीजल इंजन है, जो कि 2523 cc का है। और पावर की बात करें तो यहाँ पर आपको 70 हॉर्स पावर की पावर मिलती है 3200 RPM पर। और टॉर्क की बात करें तो यहाँ पर आपको 200 NM का टॉर्क मिलता है 1400 से 2200 RPM पर। और दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के माइलेज की, तो दोस्तों कंपनी माइलेज क्लेम करती है 17.2 किलोमीटर प्रति लीटर का। और ये माइलेज कंपनी द्वारा क्लेम किया गया है, वो डिपेंड करता है आपके लोड पर, ड्राइविंग पर, सड़क पर, कैसे क्या गाड़ी को आप चलाते हो, जो सारा डिपेंड करता है माइलेज के ऊपर। और दोस्तों अब बात करते हैं गाड़ी के कीमत के बारे में। तो दोस्तों इसकी एक शोरूम कीमत है लगभग 8.5 लाख रुपए और इसकी ऑन रोड कीमत आपको जाते जाते पड़ जाएगी 9,82,000 रुपये, जो कि राजस्थान के भीलवाड़ा शहर की कीमत है। ये अलग अलग स्टेट में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। तो कीमत की परफेक्ट जानकारी के लिए अपने नज़दीकी डीलरशिप पर चेक करें। और साथ ही अगर आप भीलवाड़ा के आसपास से इस वीडियो को देख रहे हो तो यहाँ पर आकर चेक कर सकते हो, काफ़ी अच्छी डील आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। और साथ ही कोई भी आपका सवाल हो, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करके जरूर बताना। और साथ ही वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। और दोस्तों ऐसे ही वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगे घंटे को प्रेस करें ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। और दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नई गाड़ी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for the watching the video.